हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Gharelu nuskhe asardar upay में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको तिल मस्सों को जड़ से हटाने का एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इस नुस्खे से तिल मस्से चाहे वो शरीर के किसी भी हिस्से में हो, चाहे चेहरे पर हो या हाथ पैरों या शरीर के किसी भी हिस्से में हो, उसे जड़ से हटाने का ये नुस्खा बहुत ही असरदार है। इससे आपके अनचाहे तिल मस्से जड़ से हमेशा के लिए खत्म हो जाएँगे। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को क्लिक कर ले, जिससे मेरे सभी नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगा और आगे भी आप मेरे नए वीडियोस को देख पाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके चेहरे और शरीर के कई हिस्सों पर अनचाहे तिल मस्से निकल आते हैं। हटाने के भरसक प्रयास के बावजूद भी वो दूर नहीं होते और आपकी त्वचा को भी काफी नुकसान होता है। मेरे इस नुस्खे से अनचाहे तिल मस्से परमानेंटली रिमूव हो जाएँगे, साथ ही इससे आपकी त्वचा को कोई नुकसान नहीं होगा। सबसे पहले आपको लेना होगा धनिया पत्ता, कोरिएंडर लीफ आपको लेना है। धनिया पत्ता के इस्तेमाल से अनचाहे तिल मस्से हटाने में काफी हेल्प मिलती है। आपको इसका रस निकाल लेना है, इसको पीस करके, और इसका रस आपको इस्तेमाल करना है। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है। आपको लेना है एप्पल विनेगर। एप्पल विनेगर भी अनचाहे तिल मस्सों को जड़ से हटाने में काफी हेल्प करता है। इसकी मात्रा आपको थोड़ी सी लेनी है, कुछ बूंदे ही आपको इसका इस्तेमाल करना है एप्पल विनेगर की। आपको सिर्फ एप्पल विनेगर ही यूज करना है, कोई दूसरा विनेगर नहीं। बिल्कुल थोड़ी सी मात्रा लेनी है। अब इन दोनों को आप अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसका इस्तेमाल करना है, आप जहां से भी अपने तिल मस्सों को हटाना चाहते हैं उस जगह पर रुई के टुकड़ों की मदद से आप तिल मस्से वाले स्थान पर इसे लगाएँ और आधे से एक घंटे के लिए लगा रहने दें। इसे दिन में दो बार इस्तेमाल करें। आप चाहें तो इस रुई के टुकड़े को वहां पर चिपका सकते हैं कुछ देर के लिए। आप देखेंगे कि आपके तिल मस्से जड़ से दूर हो गए हैं, साथ ही इससे आपकी त्वचा को कोई नुकसान भी नहीं होगा। इसका इस्तेमाल करके देखिए, आपको बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा। यह बहुत ही ज्यादा असरदार है, काफी इफेक्टिव है ये। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें। बेल बटन को क्लिक कर लें नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।